So guys welcome back again another video. तो आपका पास भी अगर इस तरह से कोई केबल कनेक्टर कनेक्टेशन किया हुआ केबल है और मान लो कि आप सपोज मान लो कि इसे आप रिमूव करना चाहते हो, इससे दोबारा रीयूज़ में लाना चाहते हो, तो इसे कैसे करोगे? तो आज के इसी वीडियो में वही कम्प्लीटली बताऊंगा कि इसे कैसे आप ओपन कर सकते हो इस केबल से, इसे मतलब केबल से करके दोबारा रीयूज़ में लाएंगे। और साथ में ये भी बताऊंगा कि केबल मतलब केबल प्रिपरेशन टूल से कैसे कनेक्टेशन करेंगे, ये सारा डिटेल्स दिखाऊंगा इस वीडियो में। वीडियो को पूरा एंड तक देखें दोस्तों। बट दोस्तों आप लोग से एक रिक्वेस्ट है, चैनल पर अगर नहीं तो चैनल को subscribe करें, साथ में नोटिफिकेशन बेल प्रेस करके ऑल करके मेरे इस चैनल पर ऑलवेज आपको TV and DTH related videos मिलते रहेंगे। तो दोस्तों देखिए ये R G six and R G four का कनेक्टर कनेक्टेशन किया हुआ है केबल। तो इसमें से मैं केबल जो ऑलरेडी कनेक्टेशन किया है इसे कैसे रिमूव करूँगा, रिमूव करके आपके सामने ही दिखाऊंगा, इसे दोबारा रीयूज़ करके भी दिखाऊंगा। तो चलिए तो दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ते हैं। तो मेरा नाम है संजय और आप देख रहे हैं TECHNICAL CONCEPT। चलिए तो दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ते हैं। सो फ्रेंड्स यहाँ से आप देख रहे हैं जैसे कि ये कनेक्टर कनेक्टेशन किया हुआ है, तो इसे कैसे हम इसे यहाँ से केबल से निकालेंगे इसे। तो इसके लिए आपको कुछ नहीं, एक प्लायर चाहिए जो प्लस भी ऐसा चाहिए जो कि इसका ये वाला मतलब जो ऑप्शन है ये बिल्कुल सही रहे। तो इसको क्या करना है, यहाँ पर देखिए ग्रिप से मैं आपको क्लोजली देखा तो देखिए यहाँ पर यहाँ से लॉक हो जाता है ना ये। तो इसमें क्या करना है, इसे ऐसे फंसाना है कुछ इस तरह से, हल्का सा करें, इतना ज़ोर से भी ना करें ना कि टूट ही जाए। तो हल्का सा इसे कर करके इसे, तो यहाँ देखिए आपके सामने ही मैं इसे ओपन करके दिखाऊंगा। यहाँ से इसी से ही आपको इसे निकालना है। कुछ इस तरह से कर करके आपको इसे निकाल लेना है। तो इसे ऐसे कर करके देखिए, अब देखिए मेरा ये कनेक्टर निकाल चुका है। तो आप इसे बड़ी आसानी से आप यहाँ से खींच के भी निकाल सकते हो। ये अगर ज़्यादा हार्ड हो जाए ठंड का सीजन में तो इसे थोड़ा हीट कर दे हल्का सा लाइटर से।
ये देखिए मेरा ये निकल गया। और इसका अंदर का जो जितने भी इसका जो वायर वगैरह इस पर फंसा होगा, इसे ऐसे करके कुछ निकाल ले। अब देखिए इसका अंदर जितने भी वायर वगैरह फंसा हुआ था सारा मैं निकाल लिया यहाँ से। आप इसे मैं दोबारा रीयूज़ कर सकता हूँ कहीं पे भी। इस कनेक्टर को मैं दोबारा यूज़ कर सकता हूँ कहीं पे भी, एक नया केबल के साथ इसे मैं बड़ी इजीली कनेक्ट कर सकता हूँ। अब एक दूसरा टाइप का जो कनेक्टर होता है उसे कैसे करेंगे इसके बारे में जानेंगे। तो अब ये वाला कनेक्टर, तो इसे कैसे आप करोगे, तो इसे भी आप रिमूव कर सकते हो, इस कनेक्टर को निकाल सकते हो। इसे निकालने के लिए आपको तो इसे कुछ ऐसे करना है, ऐसे पकड़ना है इसे और यूँ घुमाते रहना है, थोड़ा ऐसे खींचना है और घुमाते रहना है। देखिए निकल गया। तो ऐसे ऐसे मतलब ये फंसा हुआ रहेगा, इसे ऐसे पकड़ना, इसे घुमाना है और इसे खींचना है। तो आपका ये कनेक्टर भी देखिए बड़ी इजीली निकल गया। तो इसे भी आप दोबारा रीयूज़ कर सकते हो। तो मेरा ये दोनों कनेक्टर देखिए निकल गया, ये दोनों पे दोनों फंसा हुआ था, दोनों को मैंने निकाल लिया। तो इस दोबारा मैं इसे बड़ी इजीली किसी और केबल पे यूज़ कर सकता हूँ। तो चलिए तो दोस्तों अभी देखते हैं इसे कनेक्टेशन करने के लिए जो केबल प्रिपरेशन टूल्स से कैसे केबल को काटा जाता है और साथ में कैसे उसके साथ कनेक्टर जुड़ा जाता है, ये देखते हैं इस वीडियो में।
तो दोस्तों इसके लिए आपको केबल का कुछ इस तरह यहाँ फंसाना है। ये केबल प्रिपरेशन टूल से, और इसे आप लेना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक है, यहाँ से जाके परचेज कर सकते हो। और अगर आप सोच रहे हो कि कनेक्टर को भी आप लेना चाहते हो तो कनेक्टर का भी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, वहाँ से जाके आप परचेज कर सकते हो। तो यहाँ से देखिए केबल को कुछ एंटी क्लॉक वाइज आपको ये प्रिपरेशन को मूव करना है केबल में फंसा के, फिर इसे कुछ इस तरह इसका जो साइड में छोटा छोटा बारीक वायर रहते हैं इसे आपको कुछ यूँ मोड़ लेना है कुछ इस तरह से, ताकि आपका दोनों टच होके ना रहे। जो मिडिल का जो पिन का जैसे निकला हुआ है इसे सेंटर कंडक्टर कहते हैं, इसको इसके साथ टच ना हो जाए, जो साइड पे बारीक वायर वगैरह रहते हैं ये। तो इसे बढ़िया से आप पहले साफ़ कर लो, देखो साफ़ हो गया। और आपको कनेक्टर को क्यों कुछ इस तरह से फंसा के बस यू सेट कर लेना है।
तो कुछ प्रेस करते हुए इसे घुमा के सेट कर लेना है। तो आपका कनेक्टर हो गया सेट। सो, दोस्तों आज का वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक करें और चैनल पर अगर नया है तो चैनल को subscribe करें। मिलेंगे फिर से एक और नया वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।